नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Abhinay Gupta और आप सभी का स्वागत है Abhinay Gupta education classes पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं श्रृंगार रस। दोस्तों श्रृंगार रस आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। दोस्तों चलते हैं अपने टॉपिक की ओर और, और देखते हैं श्रृंगार रस क्या है, इसका क्या स्थायी भाव है, इसकी क्या परिभाषा है और इसके क्या-क्या उदाहरण हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं श्रृंगार रस की। दोस्तों श्रृंगार रस को आपका सर्वश्रेष्ठ रस भी माना जाता है। ये भी पॉइंट आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि श्रृंगार रस को आपका सर्वश्रेष्ठ रस माना जाता है। अब दोस्तों बात करते हैं इसका स्थायी भाव। दोस्तों श्रृंगार रस का स्थायी भाव आपका रति होता है। क्या? श्रृंगार रस का स्थायी भाव रति या प्रेम होता है। दोस्तों इसकी छोटी सी परिभाषा है जो आपको समझ में आ जानी चाहिए। देखते हैं इसकी परिभाषा क्या है। नायक और नायिका के मन में, किसमें? मन में यानी हृदय में, संस्कार रूप में स्थित रति या प्रेम जब रस की अवस्था को पहुंचकर आस्वादन के योग्य हो जाता है, आस्वादन के योग्य हो जाता है तो श्रृंगार रस कहलाता है। दोस्तों इसकी छोटी सी परिभाषा है। आप इसके देखते हैं भेद कितने होते हैं। दोस्तों श्रृंगार रस के आपके दो भेद होते हैं। पहला होता है आपका संयोग श्रृंगार, दूसरा होता है आपका वियोग श्रृंगार। पहला आपका संयोग श्रृंगार और दूसरा आपका वियोग श्रृंगार, ये दोनों आपके श्रृंगार रस के भेद होते हैं। देखते हैं दोस्तों श्रृंगार Sanyog shringar ki paribhasha क्या है। दोस्तों Sanyog shringar ki paribhasha है आपकी नायक नायिका के परस्पर प्रेमपूर्ण दर्शन, संपर्क, वार्तालाप, प्रेम क्रीड़ा आदि के द्वारा जिन प्रेमानंद की सृष्टि होती है उसे ही आपका संयोग श्रृंगार कहते हैं। तो कहने का मतलब क्या है दोस्तों कि जब नायक और नायिका एक दूसरे से मिलकर प्रेमपूर्ण दर्शन, एक दूसरे से बातें करते हैं, एक दूसरे से क्रीड़ा, एक दूसरे के साथ मनोरंजन करते हैं, इन क्रीड़ाओं के द्वारा मन में जो प्रेम का आनंद होता है उसे ही आपका संयोग श्रृंगार कहते हैं। सरल भाषा में देखें अगर दोस्तों तो सरल भाषा में आपका है जहाँ पर नायक नायिका के परस्पर प्रेमपूर्ण मिलन का चित्रण होता है वहाँ आपका संयोग श्रृंगार होता है। कहने का मतलब जैसे ये नायक है और ये नायिका है, इन दोनों के बीच क्या हो रहा है, परस्पर मिलन का, परस्पर मिल मिल रहे हैं, ये एक दूसरे से प्रेमपूर्ण मिल रहे हैं, तो यहाँ पर आपका संयोग श्रृंगार होगा। इसके उदाहरण देखते हैं। इसका उदाहरण है बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए, सोहो करे भौहन हंसे then कहे नट जाए। दोस्तों यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर बतरस लालच लाल की मतलब श्री कृष्ण की मुरली को लुका दिया जाता है और सोहो करें बोहन हंसे मतलब इशारों से बातें की जाती हैं और भौहों से हंसा जाता है। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका संयोग श्रृंगार हो जाएगा। क्या हो जाएगा, संयोग श्रृंगार। एक दूसरे से क्रीड़ा कर रहे हैं, खेल रहे हैं, मनोरंजन कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपका संयोग श्रृंगार हो जाएगा। अगला है आपका उदाहरण, मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरो ना कोई, जिसके सिर मोर मुकुट मेरा पति सोई। दोस्तों यहाँ पर क्या हो रहा है, देखिए यहाँ पर बातें हो रही हैं कि मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो ना कोई, मतलब कि मेरे कृष्ण कन्हैया मेरे गोपाल के जैसा दूसरा और कोई नहीं है, जिसके सिर पर मोर मुकुट मेरा पति सोए, जिसके सिर पर मोर का मुकुट लगा हुआ है वही मेरा पति होए। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर भी आपका संयोग श्रृंगार हो रहा है। तो दोस्तों आप चलते हैं वियोग श्रृंगार, उसकी परिभाषा, उसके उदाहरण देखते हैं क्या है। दोस्तों वियोग श्रृंगार है, ये भी आपका श्रृंगार रस का दूसरा दूसरा भाग है। पहला भाग आपका संयोग श्रृंगार है और वियोग श्रृंगार आपका दूसरा है। देखिए दोस्तों, अनन्य प्रेमी नायक नायिका का समागम ना हो पाने या एक दूसरे से बिछड़ जाने पर उनकी अवस्था का चित्रण ही आपका वियोग श्रृंगार कहलाता है। दोस्तों यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है कि अनन्य प्रेमी मतलब कि अटूट प्रेम करने वाले नायक और नायिका का समागम ना हो पाने मतलब एक दूसरे से मिल ना पाने या एक दूसरे से बिछड़ जाने पर मतलब एक दूसरे से अलग हो जाने पर जो उनकी अवस्था का चित्रण होता है वही आपका वियोग श्रृंगार कहलाता है। सरल भाषा में देखें अगर तो यहाँ पर आ जाएगा दोस्तों आपका, जहाँ पर नायक नायिका के विरह मतलब कि बिछड़ने का वर्णन होता है वहाँ पर आपका वियोग श्रृंगार होता है। जैसे मान लीजिए दोस्तों ये नायक है और ये नायिका है, इन दोनों के बीच क्या हो रहा है, बिछड़ रहे हैं, एक दूसरे से बिछड़ने का संयोग हो रहा है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका वियोग श्रृंगार। इसके उदाहरण देखते हैं दोस्तों। इसका उदाहरण है आपका, उदाहरण नंबर एक है इसका, अरे बता दो मुझे दया कर कहाँ प्रवासी है मेरा, इसी बाबले से मिलने को डाल रही हूँ मैं फेरा। तो दोस्तों यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर पूछ रहा है मतलब पूछ रही है कि अरे दया करके मुझे बता दो कि कहाँ प्रवासी है मेरा, उसी बाबले से मिलने को मतलब कि श्री कृष्ण के से मिलने को डाल रही हूँ मैं फेरा। यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका वियोग श्रृंगार हो जाएगा, क्योंकि उसे ढूंढा जा रहा है, उसे मतलब कि देख रहे हैं कहाँ चला गया है वो।
अगला है आपका उदाहरण, प्रिय प्यारे तिहारे निहारे बिना अखियां दुखियां नहीं मानती है। दोस्तों यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर हो रहा है आपका कि प्रिय प्यारे मतलब श्री कृष्ण, तिहारे निहारे बिना अखियां दुखियां नहीं मानती हैं, मतलब कि मेरी अखियां दुखी होने से नहीं मानती हैं आपको देखे बिना। तो दोस्तों ये तो हो गया आपका श्रृंगार रस। श्रृंगार रस की परिभाषा हो गई, श्रृंगार रस के भेद हो गए, श्रृंगार रस के स्थायी भाव हो गए, संयोग श्रृंगार भी पढ़ लिया और वियोग श्रृंगार भी पढ़ लिया। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी हो, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करना। दोस्तों मिलते हैं अगली ही वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।